तो यहाँ पे मैं आप सभी से बात कर रहा हूँ lovely inu coin के रिगार्डिंग, जिसकी प्राइसिंग कभी काफी ज्यादा नीचे चल रही है, डिस्काउंट में टोकन आप सभी को मिल रहा है, लेकिन यहाँ पर एडमिन ने प्राइस बढ़ाने की पूरी कोशिश चालू कर दी है। जी हाँ दोस्तों, एक ब्रेकिंग अपडेट है हर एक लवली होल्डर के लिए, क्योंकि भैया यहाँ पे एडमिन ने टोकन को बायबैक करना शुरू कर दिया है। अब बहुत सारे कॉइन आपके सामने होंगे जो आपको बर्निंग करके दिखाते होंगे, लेकिन दोस्तों बर्निंग टोटल सप्लाई से हो रही है या फिर सर्कुलेटिंग सप्लाई से हो रही है, ये मैटर करता है, क्योंकि भैया आप टोटल सप्लाई से अगर 99% भी टोकन अगर बर्न कर दे भैया तो कोई फर्क नहीं पड़ना है कि अगर सर्कुलेटिंग सप्लाई से आपकी टोकन कम नहीं होती है तो। देखिए दोस्तों, यहाँ पे एडमिन ने लवली की एक बहुत ही बड़ी स्टेप लेने की कोशिश की है, जाके वो टोकन को सर्कुलेटिंग सप्लाई से घटाने की प्रयास करे बायबैक का प्रोसेस के थ्रू। दोस्तों जो भी सर्कुलेटिंग सप्लाई में टोकन है वो बायबैक करके अपने वॉलेट में रख रहे हैं, जो कि दोस्तों एक बहुत ही बड़ी Pump लेके आ सकती है lovely inu coin पे। अब तो ये डिपेंड करेगा डिमांड कितनी ज्यादा है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे सप्लाई रिड्यूस हो रही है, सर्कुलेटिंग सप्लाई रिड्यूस हो रही है। अगर डिमांड बढ़ती है तो भैया lovely inu एक बार में ब्रेकआउट दिखा सकती है, और ये सभी होल्डर के लिए एक बहुत ही बड़ी ब्रेकिंग अपडेट रहने वाली है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे मैं विथ प्रूफ आप सभी को कुछ ब्रेकिंग अपडेट दिखाने वाला हूं, जिसे देख के आप सभी को बहुत ज्यादा खुशी मिलने वाली है। मुझे पता है सबसे पहले चलेंगे कहाँ दोस्तों, हम बीएससी स्कैन पे, जहां की lovely inu की होल्डर्स की संख्या आपको दिखाने वाले हैं। सबसे पहले अगर हम होल्डर्स को देखें तो भैया 46,547 होल्डर्स लवली के हो चुके हैं। लेकिन इससे ज्यादा अमेजिंग अपडेट क्या है दोस्तों, नीचे आइए, नीचे में अगर आप होल्डर्स की संख्या पे देखेंगे तो कुछ दिन पहले जो ऊपर वाले ओनर की एड्रेस थी दोस्तों, उसमें 27% होल्डर मतलब होल्डिंग थी, और अभी वो होल्डिंग बढ़ के 3% होल्डिंग बढ़ चुकी है दोस्तों, जो कि अब हो चुकी है 30%। और दोस्तों अगर हम देखें यहाँ पे lovely inu की टोटल सप्लाई 55 ट्रिलियन की है, अगर मान लीजिए 50 ट्रिलियन की है दोस्तों, तो दोस्तों यहाँ पे 3% बहुत ज़्यादा मायने रखने वाला है, क्योंकि दोस्तों आपको पता है तीन percent is not a small amount of token जो कि उन्होंने बायबैक किया है अपने ऊपर वाले वॉलेट में। अब आप कहेंगे भैया ये तो आप कुछ भी ऐसे बोल सकते हो, आपको कैसे पता ओनर ने बायबैक किया। दोस्तों मैं कुछ प्रूफ आप सभी के सामने शेयर करने वाला हूं, जिससे आप सभी को समझ में आ जाए कि भैया यहाँ पे ओनर की जो ऊपर वाली वॉलेट में टोटल नंबर ऑफ टोकन्स थी वो 30% हो चुके हैं, thirty point seven three eight nine percent, और नीचे वाले एड्रेस में twenty five point three five four eight percent. तो दोस्तों अभी अगर हम कैलकुलेट करें दोस्तों तो 55% एक ही दो एड्रेस में दोनों मिलके हो जा रहे हैं, जो कि दोस्तों एक बहुत बड़ा इशारा कर रहा है बर्निंग के रिगार्डिंग भी। अगर दोस्तों ओनर अपने 50% टोकन बर्न कर देते हैं और अपने पास बस 5% टोकन रखते हैं, तो ये लवली के लिए एक बहुत ही बड़ी ब्रेकआउट लेके आ सकती है। मैं कोई एक्सचेंज लिस्टिंग के रिगार्डिंग आज बात नहीं करने वाला हूँ, बात कर रहा हूँ सिर्फ और सिर्फ बायबैक के इसी प्रोसेस के बारे में जो कि लवली के उन्होंने किया है, जो कि दोस्तों lovely inu को एक बहुत बड़ी Pump देने में कामयाब हो सकती है। मैं क्यों कह रहा हूं हो सकती है, क्योंकि दोस्तों ये डिपेंड करेगा डिमांड आती है नहीं आती है। सप्लाई तो आपने कम कर दी, अब अगर डिमांड आएगी तो भैया तुरंत हमें शार्प ब्रेकआउट देखने को मिलेगा, लेकिन अगर डिमांड नहीं आएगी तो भैया इसी प्राइस पॉइंट बढ़ेगी। और बायबैक का ये फ्यूचर फीचर काफी इंपॉर्टेंट था लवली के लिए, क्योंकि दोस्तों आप देख रहे थे काफी दिनों से प्राइस नीचे चल रही थी। और ये दोस्तों मैं आप सभी के साथ एक पुरानी स्क्रीनशॉट शेयर कर रहा हूँ, जहां की अगर आप लवली की सप्लाई को देखिएगा, मतलब होल्डिंग्स को देखिएगा, तो भैया ऊपर वाले एड्रेस पे 27.7 थ्री एट टू परसेंट है, अब ये बढ़ के थर्टी परसेंट हो चुका है। सेकंड वाले एड्रेस पे देखिएगा भैया उतना ही टोकन है, थर्ड वाले एड्रेस में लगभग उतना है, क्योंकि ये हॉटबिट का एड्रेस है या फिर दोस्तों पैनकेक स्वैप का एड्रेस है, मैंने चेकआउट नहीं किया, लेकिन ये किसी एक्सचेंज का या स्वैप का एड्रेस है जो कि थोड़ा अप डाउन होते रहता है। और उसके बाद अगर आप देखिएगा तो सबसे बड़ी अपडेट ये भी है भैया, ये तीन वॉलेट एड्रेस जो है ये लवली की होल्डिंग अब बढ़ाते जा रहे हैं। मतलब कि दोस्तों लवली ब्रेकआउट से ज़्यादा दूर नहीं है, ये सिंपल सिग्नल निकल के आ रही है। लेकिन दोस्तों आप हंड्रेड परसेंट कंफर्म मत रहिएगा कि ब्रेकआउट आने वाली है। जो एजम्पशंस है दोस्तों, जैसे सिनेरियो बन रहे हैं वो मैं आपको बता रहा हूँ। बाकी दोस्तों आप अपने पैसे अगर डाल रहे हैं तो रिस्क कैपेसिटी को देख के ही डालना, जो कि मैं आपको हर बार कहता हूँ, क्योंकि यहाँ पे वही पैसे डालिए जिसे आप खोने से डरे ना दोस्तों, ये मैं आपको हर बार कहता हूँ। और 97% आपकी जो इन्वेस्टमेंट होनी चाहिए बड़े टोकन्स में होनी चाहिए, 3% को आप डिस्ट्रीब्यूट करके इन्वेस्ट कर सकते हैं। जो कि लेकिन दोस्तों जो अपडेट्स थी वो मैंने आपको सामने रखी। अब इससे क्या होगा प्रैक्टिकली आपको बता देता हूँ, एक मिनट का समय लगेगा, ज़्यादा नहीं लगेगा। देखिए दोस्तों जब सर्कुलेटिंग सप्लाई से टोकन रिड्यूस होती है, मान लीजिए दोस्तों ओनर ने सर्कुलेटिंग सप्लाई से ही टोकन को परचेस किया, बाईबैक किया, किसी होल्डर जो सेल कर रहे थे उससे बाईबैक कर लिया। अब क्या हुआ दोस्तों, जो सर्कुलेटिंग सप्लाई में टोकन थी वो घट गई वहां से। अब अगर बायर्स आएंगे तो भैया वो जब प्राइस लगाएंगे तो ऊपर की प्राइस लगेगी दोस्तों, जिससे कि टोकन की प्राइस बढ़ना शुरू करेगी। ये होता है दोस्तों बाईबैक का फायदा। लेकिन दोस्तों ये डिपेंड करेगा बायर्स कब आते हैं दोस्तों। अब अगर लवली एक भी बड़ी अपडेट लेके आएगी तो बायर्स का प्रेशर अगर बढ़ता है भैया तो प्राइस भी हमें ऊपर जाते हुए देखने को मिलेगा। बाकी दोस्तों मैंने आप सभी को पूरी डिटेल बहुत अच्छे से शेयर की है। अगर वीडियो थोड़ा भी अच्छा लगा हो तो भैया वीडियो को लाइक कीजिएगा और भैया चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, थोड़ा अपना प्यार और सपोर्ट हमारे साथ शेयर कीजिए, जिससे कि दोस्तों आगे हम आप सभी तक क्वालिटी कंटेंट इससे भी अच्छे तरीके से पहुंचाते रहे, जिससे कि दोस्तों आपकी प्रॉफिट मैक्सिमाइज हो और लॉसेज बिल्कुल ना हो। Thank you very much for watching the video my dear friends.